हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और फिर से आपके अपने चैनल ExamView पे। गाइस आज हम बात करने वाले हैं jbt deled versus bed. दोस्तों jbt और bed के कोर्स को लेकर बहुत से लोगों में कंफ्यूजन है कि कौन सा कोर्स कब होता है और इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कौन सा करना उनके लिए आज की डेट में बेटर रहेगा। तो इन सभी क्वेश्चन के जवाब जानने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो को लास्ट में आपके सारे डाउट क्लियर करने की हम पूरी कोशिश करेंगे ताकि आपको ये डिसाइड करने में इजी हो कि आपको इनमें से कौन सा करना चाहिए। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने आज की वीडियो की। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं jbt की। jbt की जिसे कि अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे इसे jbt भी कहा जाता है, DELED भी कहा जाता है और बीटीसी भी कहा जाता है। और दूसरी तरफ b.ed तो आप सभी को पता ही है कि पूरे इंडिया में एक जैसा ही इसका नाम है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर jbt की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें यानी कि योग्यता की, तो इसके लिए आप जस्ट टेन प्लस टू पास होने चाहिए। अगर आप टेन प्लस टू पास है तो आप jbt का एंट्रेंस टेस्ट दे सकते हैं। और अगर बात करें हम b.ed के लिए, तो b.ed के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। Bachelor degree means B A, B S C, B com या बी सी ए, इसमें से कुछ भी डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर बात करें jbt में एडमिशन प्रोसीजर की, तो एडमिशन प्रोसीजर के लिए इसमें सबसे पहले जो है आपका एंट्रेंस टेस्ट जो है वो होगा। ये टेस्ट जो है वो आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, जिसमें अगर बात करें कट ऑफ की तो आपको मिनिमम सिक्सटी मार्क्स जो है वो लाने होंगे आज के टाइम में। हो सकता है ये बाद में ज़्यादा हो जाए, कम तो ये होने वाला नहीं है। और अगर बात करें हम b.ed के लिए, तो b.ed का भी आपका एक एंट्रेंस टेस्ट होता है जिसे कि आप आफ्टर ग्रेजुएशन दे सकते हो। और अगर इसके लेवल की बात करें तो ये jbt के कंपैरिजन में थोड़ा मॉडरेट टू टफ लेवल होता है, जो कि आपका वन फिफ्टी मार्क्स का होता है और इसमें आपको नाइन्टी प्लस मार्क्स जो है वो लाने होते हैं, तभी आपको जो है वो गवर्नमेंट सीट जो है वहाँ पे अलॉट होगी। अगर बात करें total number of diet in Himachal Pradesh, तो दोस्तों अगर हिमाचल प्रदेश के संदर्भ में बात करें तो हिमाचल प्रदेश में बारह डाइट्स जो है वो गवर्नमेंट डाइट्स हैं और इसके अलावा प्राइवेट इंस्टीट्यूशन तो है ही। अगर बात करें जे b.ed कॉलेज की, तो एच पी शिमला और धर्मशाला में मात्र दो ही गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो b.ed के यहाँ पर हैं। और अब बात करें इसके ड्यूरेशन की, कोर्स की अवधि की बात करें jbt की, तो ये भी दो साल का होता है और b.ed का जो कोर्स है ये भी आपका दो साल का होता है। और दोस्तों जैसे ही आप jbt कंप्लीट कर लेते हो तो उसके बाद आपको टीचर लगने के लिए इसके बाद एक टेट एग्ज़ाम होता है जो कि आपका ओनली क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जिसमें आप अगर एस सी, एस टी या ओ बी सी कैटेगरी से हो तो आपको एट्टी प्लस मार्क्स जो है वो वहाँ पे लाने होते हैं। और अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको नाइन्टी प्लस मार्क्स जो है यहाँ पर लाने होते हैं। और अगर बात करें b.ed की, तो b.ed में भी ये ओनली क्वालिफाइंग नेचर का ही होता है और यहाँ पर भी सेम आपको S C, S T, O B C वालों को एट्टी प्लस और जनरल वालों को 90 प्लस मार्क्स जो है वो यहाँ पर लाने होते हैं। और अब बात करते हैं दोस्तों कि अगर आपने टैट क्लियर कर लिया, टैट आपका दो लेवल पर होता है, या तो आप स्टेट लेवल पर दे सकते हो या आप सेंटर लेवल पर, जिसे कि आप सी टैट कहते हो, आप दोनों ही संदर्भ में दे सकते हो। आपने jbt की है फिर भी दे सकते हो और अगर b.ed की है फिर भी आप यहाँ पे दे सकते हो। टैट क्लियर होने के बाद अगर आप हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर कमीशन होता है, jbt में भी 85 मार्क्स का होता है और b.ed में भी 85 मार्क्स का जो है वो यहाँ पर कमीशन रहता है। और अगर बात करें सी टेट के बाद, तो सी टेट के बाद जो है अलग अलग स्टेट की अलग अलग पॉलिसी के हिसाब से आपके वहाँ पे एग्ज़ाम होते हैं, उस हिसाब से आपको वहाँ पे गवर्नमेंट टीचर की जॉब जो है वो मिलती है। तो आप चाहे तो सी टेट भी कर सकते हैं। ये हम वीडियो में आगे बात करेंगे कि टैट के बाद कौन कौन से स्कोप है इन दोनों फील्ड में। और अगर बात करें कमीशन की तो दोनों में 85 85 मार्क्स का होता है और b.ed के बाद आप टीजीटी टीचर लगते हैं और jbt के बाद आप फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास तक के टीचर जो है वो लगते हैं। अगर बात करें कैडर की तो जो jbt है, jbt करने के बाद आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में ही अपॉइंटमेंट मिलेगी। और अगर बात करें b.ed में तो अगर आप b.ed कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद टैट कमीशन आपका क्लियर हो जाता है तो उसके बाद आपको हिमाचल प्रदेश के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जो है ज्वाइनिंग मिल सकती है। और अब बात करते हैं दोस्तों इसकी पे स्केल की। अगर jbt के पे स्केल की बात करें तो वहाँ पे आपको दस हज़ार प्लस मिलता है और b.ed में आपको अठारह हज़ार प्लस जो है यहाँ पर पे स्केल आपका रहता है। दोस्तों अब बात करते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है इस वीडियो का कि स्कोप क्या क्या है आफ्टर jbt और आफ्टर b.ed. तो दोस्तों अगर jbt की बात करें तो jbt के बाद जो है आप टैट कमीशन दे के गवर्नमेंट टीचर लग सकते हैं। इसके अलावा आप अपना ट्यूशन सेंटर वगैरह चला सकते हैं, या इसके अलावा जो सेंटर में एग्ज़ाम होते हैं जैसे D S S B, K V S वगैरह के, ये एग्ज़ाम भी आप यहाँ से दे सकते हैं इसके थ्रू। अगर आपको जानना है कि आफ्टर jbt के बाद कौन-कौन से करियर ऑप्शन है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, हम उसके लिए सेपरेटली वीडियो लेकर आ जाएंगे। और अगर दोस्तों b.ed की बात करें तो b.ed के बाद भी आप जो है वो टीजीटी टीचर तो लग सकते हैं। उसके अलावा ये ऑप्शन तो है ही जो jbt में है, आप jbt deled का एग्ज़ाम भी दे सकते हैं। आपको जैसे पता ही है अभी तो इस पर स्टे भी लगी हुई है, इसी वजह से hp jbt deled 2015 का कमीशन अभी तक जो है वो कोर्ट में लटका हुआ है। तो मे बी अगर आगे ऐसा होता है कि अगर b.ed वालों को इसके लिए एलिजिबल कर दिया जाता है तो आप jbt की जो पोस्ट है उनमें भी फ़ाइट कर सकते हो, बट जो jbt वाले हैं वो b.ed के लिए फ़ाइट नहीं कर सकते, ये तो आप सभी को पता ही है। अब दोस्तों आपके माइंड में डाउट होगा कि आपको इसमें से कौन सा करना चाहिए। दोस्तों अगर आप में पेशेंस है तो आप मेरे ख्याल से b.ed कीजिए, क्योंकि b.ed में जो है स्कोप jbt से ज़्यादा है। बट अगर आपको थोड़ा जॉब जल्दी लेना है और थोड़ा सा इजी लेवल से अगर आपको करना है तो आप b.ed की, सॉरी b.ed नहीं, आप jbt का कोर्स जो है वो इसे कीजिए। क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है कि इसमें अगर आपका टैट हो जाता है jbt या b.ed में तो उसके बाद आपकी बैच वाइज जो है वो भी भर्ती हो, होती है। तो अभी jbt में 2013-14 का बैच जो है वो चला हुआ है। और अगर बात करें इसी तरह b.ed की तो b.ed में अभी काफ़ी पीछे यानी कि आ, शायद 2003-4 तक के बैच जो हैं वो b.ed में चले हुए हैं। तो अगर आपको इजी तरीके से जॉब चाहिए तो आप jbt कर सकते हैं, क्योंकि jbt का जो एंट्रेंस लेवल है वो भी इतना टफ नहीं होता है और आप इसे आसानी से कर भी सकते हो। और अगर b.ed की बात करें तो इसकी कट ऑफ भी काफ़ी हाई रहती है, क्योंकि इसमें कंपटीशन ज़्यादा है और सीट्स भी काफ़ी कम रहती है। तो I hope guys आपको आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और रही दूसरी बात इसकी सेपरेटली वीडियो बनाने पे कि आफ्टर jbt के बाद क्या ऑप्शन है और आफ्टर b.ed के बाद क्या करियर ऑप्शन है, तो इन सभी के लिए आप हमें बता दीजिए, हम जल्द से जल्द आपके लिए वीडियोस लेके आ जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।